नाम का हमारे जीवन में बहुत बड़ा इम्पैक्ट होता है और नाम के पहले अल्फाबेट का और भी ज्यादा। देखिए आप, हम सब का नाम हमारी आइडेंटिटी है। अगर हमारा, जैसे मेरा नाम सविता है और कोई मुझे किसी और नाम से पुकारे तो मैं कभी सुनूँगी नहीं, क्योंकि मुझे मेरे नाम की ही वाइब्रेशंस मेरी लाइफ में काम करती है, मुझे वही सुनाई देता है जो मेरा नाम है। तो इसी तरह आपके नाम का जो पहला अक्षर होता है ना, वो भी आपकी जिंदगी में बहुत सारा, बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। नमस्कार, मैं हूं Savita Gupta, vastu consultant, astro vastu consultant and master numerologist. पिछले कई सालों से आपकी इस फील्ड में सेवा कर रही हूं और आज आप सबके लिए लेके आई हूं ऐसे नामों का डिटेलिंग जो एल से स्टार्ट हो रहे हैं। जैसे ललिता हो गया, जैसे कि लोकेश हो गया, ये नाम एल से शुरू हो रहे हैं। तो इनके बारे में जिन भी जातकों का नाम एल से शुरू होता है तो उनके अंदर कैसे कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, इसके बारे में आज बात करेंगे। तो सबसे पहले अगर आपने मेरा ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन पे आप फटाफट से आप बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इसके साथ साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। देखिए, हर एक अल्फाबेट जो होता है ना, उसका एक ऑरा होता है और अल्फाबेट जो होता है ना, जिससे हमारा नाम शुरू हो रहा होता है, वो भी हमारी जिंदगी में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। ए बी सी डी में 26 अल्फाबेट होते हैं और अगर हम इस वीडियो में अल्फाबेट एल की बात कर रहे हैं तो ए बी सी डी के हिसाब से अल्फाबेट एल आता है कौन से नंबर पे? ट्वेल्थ नंबर पे। तो ट्वेल्व मतलब one plus two is equal to three, क्योंकि न्यूमरोलॉजी में हम काम करते हैं एक सिंगल डिजिट पे, तो ये क्या नंबर हो गया? तीन नंबर जुपिटर का नंबर है, यानी बृहस्पति का नंबर है। ध्यान से सुनते जाइए कि कौन कौन से प्लैनेट इनको रूल कर रहे होते हैं। अब अगर हम देखें, अगर शेल्डियन न्यूमरोलॉजी को जैसे हम फॉलो करते हैं, मैं भी शेल्डियन न्यूमरोलॉजी को फॉलो करती हूं, तो उसमें जो एल्फ अल्फाबेट की वैल्यू है ना, वो भी थ्री है। तो यहां से भी जुपिटर आ गया। अब हर एक नक्षत्र, हर एक अल्फाबेट एक नक्षत्र का भी होता है। जो एल्फ अल्फाबेट है ना, वो उत्तराषाढ़ा नक्षत्र का है। तो 27 नक्षत्र जो हमारे हैं उसमें उत्तराषाढ़ा नक्षत्र आता है 21वें नंबर पे। देखिए कितना खूबसूरत कोइंसिडेंस है कि ये भी 21 भी बन गया, two plus one is equal to three. तो आप यहाँ पे भी देखेंगे ये जुपिटर से रूल हो रहे हैं। और उत्तराषाढ़ा नक्षत्र का जो लॉर्ड है वो सूर्य है। तो 21 में भी सूर्य और चंद्रमा दोनों थे, 12 में भी सूर्य चंद्रमा दोनों थे और जुपिटर बन रहा था।
अब बात करते हैं कि राशि के हिसाब से ये मेष राशि को बिलोंग करता है और मेष राशि किसकी राशि है? मंगल की। मेष राशि का जो लॉर्ड है ना, वो मंगल है। तो अगर ऐसे देखें तो ये लोगों में इन तीनों प्लैनेट्स की, सूर्य, बृहस्पति और मंगल की बहुत सारी पॉजिटिव और नेगेटिव ट्रेट्स देखने को मिलते हैं। अब सबसे पहले बात करते हैं जुपिटर की। ये लोग बहुत अबंडेंस एंड प्रॉस्पेरिटी वाले लोग होते हैं, नॉलेजेबल होते हैं, नॉलेज लेने का इन्हें शौक भी होता है और हैप्पी गो लकी लोग होते हैं। छोटी छोटी बातों में खुल के जीना, खुल के हंसना इन्हें बहुत पसंद होता है। देखिए एल अल्फाबेट जो है ना, वेल्थ को भी अट्रैक्ट करता है, तो इनकी लाइफ में पैसे कैसे ना कैसे अरेंज हो ही जाते हैं। अब बाकी दो प्लैनेट्स के अगर एट्रीब्यूट्स की बात करें तो सूर्य क्या है? सूर्य अथॉरिटी है। और सूर्य की बात करें तो सूर्य जो है फोकस भी है, स्ट्रॉन्ग विल पावर भी है। तो इन जातकों में विल पावर बहुत स्ट्रांग होती है, ये लोग बहुत फोकस्ड होते हैं और अथॉरिटी पसंद होते हैं। देखिए एल से लायन भी होता है, लायन यानी शेर, करेजियस भी होते हैं, इंडिपेंडेंट भी होते हैं, अपना काम खुद करने की इनके अंदर क्षमता होती है। अब बात करते हैं जुपिटर। जुपिटर के हिसाब से बहुत वेल मैनर्ड, बहुत बिहेव्ड लोग होते हैं, मीठा बोलने वाले, बहुत जल्दी किसी का मन जल्दी से दुखाने वाले लोग नहीं होते। ये हमेशा अपना काम टाइम से करने वाले लोग होते हैं और ये लोग बहुत रिलायबल होते हैं, आप इन पे पूरी तरह ट्रस्ट कर सकते हैं। तो मैंने अपने फ्रेंड सर्कल में देखा, जितने भी मेरे फ्रेंड सर्कल एल से हो रहे हैं, मैं उन पे ट्रस्ट कर सकती हूँ। और अगर आपके साथ भी ऐसा है कि आपके कोई फ्रेंड्स एल नाम से हैं तो आप कमेंट में जरूर लिखिएगा। और अगर आप ही का नाम एल से स्टार्ट हो रहा है तो कमेंट में जरूर लिखिएगा। और अगर आप इन बातों से रिलेट कर पा रहे हैं तो भी कमेंट में जरूर लिखिएगा। तो जुपिटर से इन्हें क्वालिटीज क्या मिलती हैं? ये वेल मैनर्ड होते हैं, ये बहुत कामनेस होती है इनके अंदर, बहुत स्ट्रांग, बहुत डिफिकल्ट सिचुएशन में भी ना बहुत काम रहते हैं, माइंड से शांत रहते हैं। परसिवियरेंस इन्हें मंगल से मिलता है, लगे रहना, लगे रहना, स्ट्रॉन्ग विल पावर, और इसके साथ hard work, physical hard work करने से भी ये डरते नहीं हैं। टॉलरेंस पावर भी इनके अंदर बहुत होती है। तो देखिए हर एक तीनों प्लैनेट्स के एट्रीब्यूट आपको इनके अंदर देखने को मिल रहे हैं। अपनी फैमिली को बहुत वैल्यू देते हैं, फैमिली इनके लिए टॉप मोस्ट प्रायोरिटी होती है। रोमांटिक भी होते हैं, अपने लाइफ पार्टनर की केयर करने वाले होते हैं। ये सब बातें तो मैंने इनके लिए पॉजिटिव बताई हैं, लेकिन क्या सब कुछ इनके ट्रेट्स में पॉजिटिव होता है? तो ऐसा नहीं है। देखिए मैंने बताया एल से लॉयन होता है, तो लॉयन ये होते हैं। एल से लॉ भी होता है, लॉ यानी कानून को मानना, तो कानून को मानने वाले, यूनिवर्स के रूल को फॉलो करने वाले लोग होते हैं, लॉजिकल भी होते हैं। एल से लॉजिक भी बनता है तो लॉजिकल भी होते हैं, हर चीज में लॉजिक लेकर चलते हैं।
लेकिन आज अब इनके नेगेटिव एट्रीब्यूट्स की बात करूं, नेगेटिव यानी इनकी जो कमजोरियां हैं उसके बाद में बात करूं तो इनडिसिसिव होते हैं, कभी-कभी डिसीजन नहीं ले पाते, छोटी-छोटी बातों के लिए इन्हें दूसरों के सहारों की जरूरत पड़ती है। इन्हें लगता है कि मैं डिसीजन ले रहा हूं वो ठीक है या नहीं है, थोड़ा-थोड़ा कभी-कभी सेल्फ डाउट में आ जाते हैं और सेल्फ सेंटर्ड भी बहुत ज्यादा होते हैं। बहुत क्लियर पिक्चर डिसीजन लेने में ले नहीं पाते, सेल्फ सेंटर्ड हो जाते हैं, स्टबन होते हैं, एंजाइटी भी इनके अंदर चलती रहती है और ओवर थिंकिंग इनके लाइफ का पैटर्न है। हर एक छोटी-छोटी बात पे बहुत ज्यादा सोचते रहते हैं, सोचते रहते हैं। देखिए, नक्षत्र उत्तराषाढ़ा है और इधर से जुपिटर आपको रूल कर रहा है क्योंकि तीन नंबर अल्फाबेटिकली आप शैल्डियन न्यूमरोलॉजी के अकॉर्डिंग आ गए। तो ओवरऑल मैं आपको बोलूं तो बहुत ही खूबसूरत अल्फाबेट है, आप इसे यूज कर सकते हैं। जो छोटी मोटी अगर मेरी आपको एक सजेशन हो अल्फ-, अल्फाबेट वालों को, तो यही सजेशन है कि जो नॉलेज आपके अंदर है ना उसे संभाल के रखिए, उसको गॉसिप्स में कन्वर्ट मत कीजिए। दूसरों को दिखाने के चक्कर में आपको जो नॉलेज है उसमें आप अपनी बातों का तड़का लगाकर जो गॉसिप कर रहे हैं ना उसे स्टॉप कर दीजिए, क्योंकि आपके अंदर बृहस्पति का अंश है और बृहस्पति ज्ञान का कारक है। बृहस्पति वो है जो सोशल है, बृहस्पति वो है जो एक्सपेंशन में बिलीव करता है और एग्जैक्टली आप भी ऐसे हैं। अब इतना कहने के बाद मैं आपको एक सजेशन और दूंगी। आप हमेशा किसी और से जब आपकी थोड़ी सी अनबन होती है ना तो अपने ही पॉइंट ऑफ व्यू को सोचते हैं, कभी-कभी दूसरे के पॉइंट ऑफ व्यू को भी सोचिए, क्योंकि आपको लगता है जो भी सिचुएशन आप अपने एंगल से देख रहे हैं वही करेक्ट है और दूसरे के एंगल को सोचते ही नहीं है। तो आपको मेरी बहुत बड़ी सजेशन है कि आप दूसरे के एंगल से भी, दूसरे के पॉइंट ऑफ व्यू से भी चीजों को देखना शुरू करेंगे तो लाइफ बहुत खूबसूरत हो जाएगी। आज इतना ही, अगले अल्फाबेट में नेक्स्ट टाइम मिलते हैं। Thank you.